पनबाडी में तीन दिन तक हुई बारेश से खेत बने तालाब किसानों की नभी प्रसासल फसल हुई जलमग्न परिशान किसानों ने सासन प्रसासल से फसल बीमा क्लेम दिलाई जाने की लगाई गोहार बुदेलखंड में प्राकृतिक आपडाओं की माट जिल रहे किसानों की समस्या कम होने का नाम नहीं ले रही है जिससे किसानों की हालत दिन प्रस दिन बस से बत्तर हूती जा रही है और उन्हें चिंताय सता रही है सबसे बड़ी चिंता किसानों के सामने बच्चों की सिख्षा विवस्ता एवं बच्चियों की साथी की बनी हुई है बता दे कि बुद्देल खंड में लगातार 15 वर्सों से देवी आपदा की रूप में पहाड बनकर समस्या खड़ी होनी वाली शूखा वर्सा उला व्रस्टी की समस्या कम होनी का नाम नहीं ले रही है अभी तीन दिन से हुई भीशड चक्रवाती बरसाने किसानों की खेत तालाब में तबदील हो गए खेतों में त्योहार खड़ी 70% खरीब की फसल जिसमें और्द मूंग तिल छतिग्रस्त हो गई है इसी के साथ 20 प्रसल फसल खेतों में कटाई करके मुडाई के लिए पड़ी होई थी जो जल भराव में डूप चुकी है फसल के छतिग्रस्त हो जाने के बाद किसान पूर रूप से प्रोहाबित हो गया है अधिकान स्तर जन्पद महुबा में किसानों ने जागरुकता दिखाती है सरकार द्वारा संचालेश प्रदान मंतरी फसल बीमा योजना के अंतरगत फसलों के बीमा भी करवाया था और फसल छतिग्रस्त हो जाने के बाद कंपनी के टोल फ्री नंबर पर एबं प्रशाशन को भी शिकायत दर्ज कराकर छतिग्रस्त हुई फसल की मुआपजी की मांग की जा रही है लेकिन किसानों की द्वारा दर्ज कराई गई शिकायतों के बाद भी बीमा कंपनी एवं प्रशाशन शक्री रूप से रफ्षण नहीं कर रहा है जिसकी बाद किसानों की चिंताएं बनी हुई है किसानों का कहना है कि पिछले समय उनके द्वारा रभी की फसल में भी शिकायत दर्ज कराई गई थी लेकिन उसका मुआपज़ा आज तक उन्हें प्राप्त नहीं हुआ इसी के साथ पनबाडी ब्लोक की दवा गाओं के किसान राजेस पाठक नाराज़ की जताते हुई बताते हैं कि सासन फ्रसाशन की सास हमारे जन पृति निदियों के भी जिम्मे दार है जबकि भए छेत्र भ्रवन के नाम पर मिलने बाला भत्ता प्राप्त कर रहे हैं ऐसे जन प्रतिनिदियों के कारणी सरकार के सीर सनेता और सरकार से लोगों का मुह भंग होता है चुनाओं के गवरान बर्तमान में चुने गए जन प्रतिनिदी गाओं में नजर आती है इसके बाद 5 साल तक क्यों नजर नहीं आती इस बात को लेकर किसानों में खासा रोस बना रहता है रूरी खुर्द के भान प्रताप पटोरिया, धवार के प्रकास कुसवाहा, सतोरा के दरगशिंग, बंडवारी के देवेंदर बवेले भी बताती हैं कि उनकी फसले पूर रूप से बढ़सा में च्छती ग्रस्त हो गई है तो बाइज आपका यह जई हैं सव के लिए सबसे बड़ी समस्या। ता या चार-कावज दिन से इतनी घंघंगोर बरसार हो रही किय। कर दो की कौसवें लगाई भी बहनाएं भी खेत नमी के इते हा TRAD गीन सब्सक्राइब प्रदानमंती फसल भीमा योजना चलाई थी उससे आपने करवाया था भीमा नहीं करवाया था इस साल का तो भीमा करवाता हूं जो मतर का भीमा करवाया था वो आज तक नहीं आया इसका भीमा करवाया था है कुछ कहा नहीं जा सकता है रेपोर्टर बिर्चेंद गुपता पनबाडी महोबा